अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Phylum Hemichordata और इसकी फर्स्ट क्लास Enteropneusta को। तो सबसे पहले Phylum Hemichordata के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Phylum Hemichordata को। तो हेमी का मतलब होता है हाफ और कॉर्डेटा का मतलब कॉर्ड, यानी Phylum Hemichordata के जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कॉर्डेट से मैच करते हैं और कुछ नहीं करते। इसके अलावा इनमें हाफ कॉर्ड या फिर स्टोमोकॉर्ड या फिर नोटोकॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से इसको हम हेमिकॉर्डेटा का नाम देते हैं। अब अगर इनके करेक्टर्स को देखें तो ये मैरीन ऑर्गेनिज्म है जो कि ड्यूट्रोस्टोमेट है, यानी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट को देखें तो ये ड्यूट्रोस्टोमेट ऑर्गेनिज्म है और इनकी जो बॉडी है वो थ्री रीजन्स के अंदर डिवाइडेड होती है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, जिनको हम बोल सकते हैं प्रोजोम, मेटाजोम और सॉरी प्रोजोम, मीजोजोम और मेटाजोम भी। और जो सिलोम है वो भी कैविटीज़ के अंदर ही डिवाइडेड है। और इनके पास होती हैं ciliated pharyngeal slits gas exchange के लिए। इस स्ट्रक्चर को हम मज़ीद डिटेल के अंदर भी देखेंगे। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें प्रेजेंट है और complete digestive tract. Dorsal side पे नर्व कॉर्ड प्रेजेंट है जो कि कुछ स्पीशीज़ के अंदर ट्यूबुलर भी हो सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसकी फर्स्ट क्लास Enteropneusta को। तो एंटीरोन का मतलब होता है इंटेस्टाइन या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम और न्यूस्टा का मतलब होता है ब्रीथिंग, यानी क्लास Enteropneusta के अंदर वो ऑर्गेनिज्म आएंगे जो कि अपनी इंटेस्टाइन या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम को ब्रीथिंग या फिर गैस एक्सचेंज के लिए यूज़ करेंगे। अब ये हमारे पास है मैरीन वर्म्स, जिनका जो साइज़ है वो रेंज करता है टेन टू फोर्टी सेंटीमीटर के दौरान दरमियान और कुछ जो है वो टू मीटर लॉन्ग भी हो सकती हैं। और इसमें अब तक सेवेंटी स्पीशीज़ जो है वो डिस्क्राइब की जा चुकी हैं। अब ये जो हमारे पास है ये यू शेप्ड बोरोज के अंदर रहेंगे सैंडी और मडी सबस्ट्रेट्स में, यानी कि ये हम अगर सी के देखें, अगर फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है सी, ये हमारे पास है कोस्टल एरिया मतलब साहिल समंदर, तो ये हमारे पास आता है इंटरटाइडल जोन। तो इंटरटाइडल जोन के अंदर ये रहेंगे इस तरह यू शेप्ड बोरोज बना के। अगर हम इनके स्ट्रक्चर को देखें तो हमें पता है बॉडी जो है वो थ्री रीजन्स के अंदर डिवाइडेड है। तो जो सबसे फर्स्ट रीजन है वो हमारे पास शॉर्ट कोनिकल यानी कोन लाइक प्रोजेक्शन है वर्म के एंटीरियर एंड पे, जिसको हम प्रोबोसिस का नाम देते हैं। और प्रोबोसिस के पीछे रिंग लाइक कॉलर जो है वो सेकंड रीजन प्रेजेंट है। और जो ट्रंक थर्ड रीजन है वो इलोंगेटेड है, मतलब काफ़ी लंबा है और ऑफकोर्स वो बॉडी की थर्ड डिवीजन है। जैसे हम इस डायग्राम के अंदर भी देख सकते हैं कि ये हमारे पास इस वर्म के थ्री जो है वो बॉडी रीजन शो किए हुए हैं। जो फर्स्ट रीजन हमारे पास है वो है प्रोबोसिस, जो कि जो है वो एंटीरियर एंड पे है। इसके पीछे है हमारे पास कॉलर और कॉलर के पीछे जो है वो है इलोंगेटेड ट्रंक। तो इस प्रोबोसिस के अपीयरेंस की वजह से इनको acornworms का भी नाम दिया जाता है। एकोन हम बोलते हैं शाहबलूत या फिर ओक ट्री के बीज को। तो जैसे आपने स्टार्ट में डायग्राम के अंदर देखा होगा कि ओक ट्री का जो बीज है वो कुछ इस तरह से होता है। तो यहाँ पे इसकी जो है वो प्रोबोसिस की एकोन के से रिजेंबलनेस की वजह से इनको acornworms भी बोला जाता है।
नेक्स्ट अगर देखें तो इनकी जो एपिडर्मिस है वो सीलिएटेड होती है और जो ग्लैंड सेल्स हैं वो Acornworm को कवर करते हैं। और जो माउथ है वो वेंट्रल साइड पे लोकेटेड है। जैसे हम डायग्राम के अंदर माउथ को देख सकते हैं तो इसका मतलब है हम ऑर्गेनिज्म को वेंट्रल साइड से देख रहे हैं। और कॉलर और ऑफकोर्स प्रोबोसिस के जो है वो दरमियान में माउथ प्रेजेंट है और काफ़ी ज़्यादा जो फेरेंजियल स्लिट्स जिनके जो नंबर है वो वेरी कर सकते हैं स्पीशीज़ टू स्पीशीज़, वो जो है वो ट्रंक के जो है वो लेटरल साइड पे प्रेजेंट है। लेटरल मतलब सेंट्रल एक्सिस से दूर प्रेजेंट है। तो यहाँ पे ट्रंक के लेटरल साइड पे फेरेंजियल स्लिट्स प्रेजेंट है। और फेरेंजियल स्लिट्स क्या है, ये ओपनिंग्स है between the digestive system and outside environment, ठीक है। और इनका काम जो है, इनका काम ऑफ कोर्स गैस एक्सचेंज के अंदर है। अब फेरेंजियल स्लिट्स जो है इनको सराउंड करते हैं फेरेंजियल पाउचेस। फेरेंजियल पाउचेस मतलब इस तरह के सैक लाइक स्ट्रक्चर्स है जिनके अंदर जो है वो स्लिट्स या फेरेंजियल स्लिट जो है वो प्रेजेंट है। फेरेंजियल इसको इस वजह से नाम दिया गया है क्योंकि ये फेरिंग्स के पास प्रेजेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्लास Enteropneusta के मेंटेनेंस फंक्शंस को। तो मेंटेनेंस फंक्शन में सबसे पहले हम देखते हैं फूड गैदरिंग और डाइजेशन को। तो ये फीड करते हैं डेट्रिटस और दूसरे पार्टिकल्स पे। डेट्रिटस मतलब डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मैटर पे। और जैसे हम देख चुके हैं कि प्रोबोसिस की बॉडी जो है वो म्यूकस से कवर्ड होती है, सॉरी प्रोबोसिस कह रही हूँ, इनकी Acornworms की जो बॉडी है वो म्यूकस से कवर होती है। तो यहाँ पे जो प्रोबोसिस है उसके साथ एडहेयर करेंगे डेट्रिटस और दूसरे पार्टिकल्स, और जो सीलिया के ट्रैक्स प्रोबोसिस के ऊपर प्रेजेंट है वो फूड को ट्रांसपोर्ट करेंगे, फूड और म्यूकस को पोस्टीरियर साइड पे और वेंट्रल साइड पे माउथ तक। जैसे ये हमारे पास है स्ट्रक्चर, तो ऑफ कोर्स भाई प्रोबोसिस के पीछे अगर माउथ प्रेजेंट है तो इसका मतलब है जो प्रोबोसिस के ऊपर जितने भी सीलियरी ट्रैक्स हैं वो फूड को और म्यूकस को जो है वो ट्रांसपोर्ट करेंगे माउथ तक, यानी पोस्टीरियर साइड पे, और माउथ वेंट्रल साइड पे भी है तो वेंट्रल साइड पे माउथ तक ट्रांसफ़र करेंगे एक म्यूकॉइड स्ट्रिंग के फॉर्म में। आगे जो है ये म्यूकॉइड स्ट्रिंग जो है आगे माउथ तक जाएगी, इस तरह जो है फूड माउथ के अंदर एंटर हो गया, आगे डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन जो माउथ है वो कुछ पार्टिकल्स को जो है वो रिजेक्ट भी कर सकता है। अगर इसने माउथ ने कुछ पार्टिकल्स को रिजेक्ट करना है तो क्या होगा, माउथ जो है वो प्रोबोसिस को पुल करेगा कॉलर के अगेंस्ट, जिसकी वजह से फूड की जो स्ट्रिंग है वो माउथ के अंदर जाने की बजाय कॉलर के ऊपर आ जाएगी। तो इस तरह जो है वो रिजेक्टेड फूड आगे कॉलर के जितने भी आगे जो सीलरी ट्रैक्स हैं उन पे होते हुए पोस्टीरियरली जो है वो ऑर्गेनिज्म की बॉडी को लीव कर देगी। अब जो अनडाइजेस्टेड वेस्ट मटेरियल है वो कैसे जो है वो ऑर्गेनिज्म की बॉडी को लीव करेगा। जो वर्म है सब ओके जी, सबसे पहले हम डाइजेस्टिव सिस्टम को देख लें। तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो सिंपल ट्यूब की फॉर्म में होता है और ट्यूब के अंदर जो है वो गट डाइवर्टिकुला या फिर हेपेटिक सैक्स प्रेजेंट होती हैं। अब डाइवर्टिकुला हम किसी भी ऐसे स्ट्रक्चर को बोलते हैं जो किसी दूसरे स्ट्रक्चर की वाल से अराइज हो रहा हो, यानी कि ये हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम की वाल है या फिर गट है, तो गट की वाल के अंदर से इस तरह का एक स्ट्रक्चर अराइज हो रहा है जिसको हम बोलते हैं हेपेटिक सैक्स।
अब ये जो हेपेटिक सैक्स हैं ये इंजाइम्स रिलीज करेंगे और इंजाइम से ही डाइजेशन का प्रोसेस जो है वो होगा। अब डाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। आगे जो अनडाइजेस्टेड वेस्ट मटेरियल है वो ऑर्गेनिज्म ने या वर्म ने कैसे रिमूव करना है, अब हमें पता है ये यू शेप्ड बोरोस के अंदर रहते हैं। तो जब अनडाइजेस्टेड वेस्ट मटेरियल रिमूव करना है तो डेफिकेशन के दौरान क्या होगा कि ऑर्गेनिज्म जो है वो अपनी पोस्टीरियर साइड को जो है वो बोरो से बाहर निकालेगा और फीकल मैटर जो है वो कोइल्स की फॉर्म में जो है वो रिलीज़ हो जाएगा। अब क्योंकि ये कोइल्स की फॉर्म में रिलीज़ हो रहा है इसी वजह से हम इसको बोलते हैं कास्टिंग्स। कास्टिंग हम किसी भी ऐसी चीज़ को बोलते हैं जो मोल्ड या किसी भी शेप में हो, तो क्योंकि फीकल मैटर कोइल्स की फॉर्म में है तो हम इस हमने इसको नाम दे दिया कास्टिंग का। आगे हम देखते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम को। तो यहाँ पे जो ज़्यादातर वेस्ट है वो डिफ्यूज़ कर जाता है बॉडी वॉल के आ, की आ, वहाँ से, क्योंकि इनका जो साइज़ है वो बहुत ज़्यादा स्मॉल है तो बॉडी वॉल से जो है वो ज़्यादातर वेस्ट जो है वो डिफ्यूज़ कर जाता है आउटसाइड इन्वायरमेंट में। लेकिन गैस एक्सचेंज के लिए फेरेंजियल स्लिट्स भी प्रेजेंट है। तो यहाँ पे कैसे होगा, फेरेंजियल स्लिट्स पे जो सीलिया प्रेजेंट है उन सीलिया की मूवमेंट की वजह से जो वाटर है वो एंटर होगा माउथ में और इस तरह जो है वो माउथ में एंटर हो गया, आगे फेरेंजियल स्लिट से लीव कर जाएगा। तो जब वाटर जो है वो फेरेंजियल स्लिट्स के अंदर होगा तब क्या होगा, बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वाटर में डिफ्यूज़ कर जाएगी और वाटर से ऑक्सीजन जो है वो बॉडी के अंदर या फिर जो ब्लड साइनसेस है उनके अंदर डिफ्यूज़ कर जाएगी। नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं नर्वस सिस्टम को। तो जो नर्वस सिस्टम है वो सिलिएटेड एपिडर्मिस की बेस पे लाई करता है, यानी जो एपिडर्मिस है उसके बिल्कुल जो बिलो है वो नर्वस सिस्टम जो है वो प्रेजेंट है और ये डोर्सल और वेंट्रल नर्व ट्रैक्स पे कंसिस्ट करता है, यानी एक डोर्सल साइड पे नर्व जो है वो रन करती है और एक वेंट्रल साइड पे, और ये दरमियान में क्या होती है, network of epidermal nerve cell जो है वो बनाती है, यानी इस तरह का एक नेटवर्क बनता है जो कि एपिडर्मल है, यानी जो बिल्कुल एपिडर्मस से नीचे प्रेजेंट है और इसको हम नाम देते हैं नर्व प्लेक्सिस का। अब यहाँ पे कोई मेजर गैंग्लिया जो है वो नहीं है, और लेकिन ये है कि जो डोर्सल जो नर्व है जो डोर्सल नर्व है वो काफ़ी ज़्यादा जाइंट भी हो सकती है और ट्यूबुलर भी हो सकती है, और अगर ये बहुत ज़्यादा जाइंट नर्व फाइबर्स इसके अंदर प्रेजेंट है तो इसका मतलब है ये नर्व इम्पल्सिस को काफ़ी जो है वो तेज़ी से ट्रांसमिट कर सकती है। अब यहाँ पे जो सेंसरी रिसेप्टर्स हैं ये अनस्पेशलाइज्ड है, मतलब कोई भी स्पेशल सेंसरी रिसेप्टर नहीं है कि किसी ख़ास फंक्शन के लिए स्पेशलाइज हो, और ये सारी की सारी बॉडी के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब जो सर्कुलेटरी सिस्टम आगे हम देखें तो सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो एक वेंट्रल और एक डोर्सल जो है वो कॉन्ट्रैक्टाइल वेसल पे कंसिस्ट होता है, यानी कि कॉन्ट्रैक्टाइल है तो इसका मतलब है ये ब्लड को पंप कर सकती है, और जो ब्लड है वो एंटीरियर साइड से डोर्सल वेसल में मूव करेगा और पोस्टीरियर साइड से वेंट्रल वेसल में मूव करेगा। अब यही आगे जो वेसल्स है ये आगे ब्रांचिंग बना के ओपन साइन्यूसिस यानी ओपन कैविटीज़ को अराइज करेंगी, और अब यही जो साइन्यूसिस की एक सीरीज़ है उसको हम नाम देते हैं ग्लोमेरुलस का, जो कि इस प्रोबोसिस के अंदर जो है वो प्रेजेंट होती है। अब इस ग्लोमेरुलस का आगे काम क्या है, इसका काम है वेस्ट को जो है वो फिल्टर करना है ब्लड से और सिलोम में आगे ले जाना है। और आगे जो है वो प्रोबोसिस के अंदर टू ओपनिंग्स होती हैं और इन ओपनिंग्स के थ्रू जो है वो सारे का सारा वेस्ट जो है वो बॉडी को लीव कर जाएगा।
अब ब्लड जो है वो हमारे पास कलरलेस है और इसका जो मेन फंक्शन है वो न्यूट्रिएंट्स और वेस्ट को डिस्ट्रीब्यूट करना है throughout the body. Next हम देखते हैं इनके अंदर रिप्रोडक्शन और डेवलपमेंट को। तो ये हमारे पास है डाइओशियस, मतलब कि मेल और फीमेल जो है वो सेपरेट है और जो टू रोज ऑफ गोनेड्स है वो लाई करती हैं बॉडी वाल पे ट्रंक के एंटीरियर रीजन में, और यही जो गोनेड की ओपनिंग्स हैं ये सेपरेट है, यानी सेपरेटली हर गोनेड जो है वो आउटसाइड इन्वायरमेंट में ओपन होता है। गैमीट्स जो है वो आउटसाइड इन्वायरमेंट में रिलीज़ हो गए तो फर्टिलाइजेशन जो है वो एक्सटर्नल होगी और एक मेट की जो है वो स्पॉनिंग जो है वो इंड्यूस करेगी दूसरे को भी कि वो भी स्पॉन करे, ठीक है। स्पॉनिंग हम कहते हैं गैमीट्स का रिलीज़ होने को, यानी अगर एक मेल जो है वो गैमीट्स अपने स्पर्म रिलीज़ कर रहा है तो वो फीमेल को इंड्यूस करेगा कि वो भी एग्स को रिलीज़ कर दे, या फिर ऑल्टरनेटिवली अगर फीमेल पहले रिलीज़ करी एग्स तो वो मेल को इंड्यूस करेगी कि वो अपने स्पर्म्स रिलीज़ कर दे, ठीक है। इसका मतलब है इन ऑर्गेनिज्म के अंदर फेरोमोन्स प्रेजेंट है। फेरोमोन्स हम ऐसे हार्मोन्स को कहते हैं जो एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी से रिलीज़ होते हैं लेकिन दूसरे ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं। अब इसका जो लार्वा सिलेटेड बनेगा उसको हम कहते हैं टोर्नेरिया लार्वा, और प्लांकटन में जो है वो काफ़ी देर तक स्विम करेगा, several days to few weeks. इसके बाद वो सबस्ट्रेट के ऊपर सेटल करेगा और इस तरह जो है वो अडल्ट लाइफ स्टाइल जो है वो स्टार्ट कर देगा। ये हम देख सकते हैं, ये इनका जो है वो लार्वा का स्ट्रक्चर है। तो स्टूडेंट ये थी आज की वीडियो। अगर आपके इसमें से कोई क्वेश्चन है या कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।